नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और आप सभी का स्वागत है अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। हमारी चर्चा कहाँ थी, हम लोगों ने पिछली कक्षा में यानी कि पिछली वीडियो में बात की थी साइक्लोट्रॉन की और साइक्लोट्रॉन से जुड़े हुए बहुत सारे तथ्यों के बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी जानकारियां निकाल चुकी हैं। अब इसके आगे क्या होना है, देखिए अभी तक जो है हम लोगों ने क्या देखा था कि किस प्रकार से एक गतिमान आवेश चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करता है। इस चुंबकीय प्रभाव को उत्पन्न करने के साथ साथ हम इसके बाकी गुणधर्मों को जानें और उसके साथ साथ हम लोगों ने ये भी जाना कि किस प्रकार से हम इसका उपयोग कर सकते हैं इंडस्ट्रियल पर्पसेस के लिए। अब आज हमारी चर्चा का क्या विषय है, इस बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि कक्षा बारहवीं की बोर्ड परीक्षा के लिए अभीप्सा की टीम की तरफ से आपके लिए कक्षाएं मिल रही हैं आपको यूट्यूब पर। अच्छा, न सिर्फ भौतिकी बल्कि सारे सब्जेक्ट्स के लिए आपको ये सारी वीडियोस मिल रही हैं। तो यदि आप कक्षा ग्यारहवीं में मतलब दसवीं में हैं या बारहवीं में हैं, आप कोई सा भी boardexam टारगेट करें, आपके साथ आपका हम सफ़र अभीप्सा आपके साथ हमेशा तैयार है। अब यहाँ पर अभीप्सा की जो एग्जाम सीरीज चल रही है मिशन 2023, ये आपको हमारे एप्लीकेशन पे भी मिलेंगी और हमारे एप्लीकेशन में जब आप ये चीज़ें देखेंगे तो आपको यहाँ पर एडिशनल कंटेंट मिलते हैं। वीडियो के साथ साथ आपको शॉर्ट नोट्स मिलते हैं, माइंड मैप मिलता है, वन टू वन मेंटरशिप मिलती है और कैरियर काउंसलिंग एक एडिशनल एडवांटेज है हमारे साथ जुड़ने का, क्योंकि न सिर्फ आपको अभी पढ़ाई करने के समय में इसकी जरूरत पड़ रही है, इसके बाद में भी अभीप्सा आपके काम का है, क्योंकि जब आप अपने कॉलेज के बारे में सोचेंगे, जब आप अपने करियर के बारे में सोचेंगे, जब आप जो है ये सोचेंगे कि कौन सा सब्जेक्ट लिया जाए, क्यों लिया जाए, कौन सी चीज़ें मेरे लिए सूटेबल है, तो ये सारी बातें जो है आपके लिए हम लेकर आएंगे यहाँ अभीप्सा के प्लेटफॉर्म में। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और आज हमारी चर्चा का विषय गतिमान आवेश एवं चुंबकत्व, ये तो हमारा चैप्टर था ही, लेकिन आज हम पढ़ने वाले हैं ओस्टेड का प्रयोग। अब ये ओस्टेड का प्रयोग क्या था, इसका क्या असर पड़ा, ये सब चीजें एक एक करके देखते जाएंगे। ओस्टेड एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने क्या देखा कि यदि किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, ऐसी स्थिति में जब भी हम उसके आसपास कोई चुंबकीय मैग्नेट, मतलब ये क्या बोलते हैं इसको, कंपास, चुंबकीय कंपास लाकर रख देते हैं, तो इसकी इसकी सुई में विचलन होने लगता है। और इस विचलन को देखने के बाद में उन्होंने बहुत सारे प्रयोग किए और उसके कुछ निष्कर्ष निकाले। क्या-क्या निष्कर्ष निकाले, आइए देखते हैं। सबसे पहले इन्होंने क्या देखा कि धारा का जो परिमाण होता है उसका क्या प्रभाव होता है। मतलब यहाँ पर जो है अगर हम लोगों ने एक बैटरी लगाई तो कम धारा प्रवाहित होगी, दो बैटरी लगाएंगे तो ज़्यादा धारा प्रवाहित होगी। और ऐसी स्थिति में इस विचलन के ऊपर यह असर पड़ता है कि जैसे जैसे हम धारा बढ़ाते जाते हैं वैसे वैसे विचलन भी बढ़ता जाता है। मतलब चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो तार के आसपास बन रही है वो उसमें प्रवाहित धारा के समानुक्रमाती, समानुक्रमाती, समानुक्रमानुपाती होती है। आगे देखते हैं धारा की दिशा। यदि हम बैटरी को उल्टा कर दें तब हम क्या देखेंगे, बैटरी को उल्टा करते ही धारा की दिशा भी पलट जाएगी और धारा की दिशा पलटने के बाद में ये सुई जो अभी इधर की ओर जो है मतलब झुक रही थी वो अब विपरीत दिशा में जो है इसका विचलन होने लगेगा। इसका मतलब ये है कि जो चुंबकीय क्षेत्र है जो उत्पन्न हो रहा है वह धारा की दिशा के अनुक्रमानुपाती होता है। आगे देखेंगे यहाँ पर विचलन की दिशा एवं चुंबकीय क्षेत्र। अब यहाँ हम लोग ये देख रहे हैं कि जैसे जैसे जो है हम लोग क्या कर रहे हैं कि जैसे जैसे हम धारा बढ़ा रहे हैं तब भी विचलन में जो है वृद्धि या कमी होती जा रही है, और जैसे जैसे हम जो है उसमें धारा की दिशा को परिवर्तित कर रहे हैं तब भी जो है विचलन की दिशा में परिवर्तन हो रहा है। इसका मतलब यह है कि चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न भी हो रहा है और उसमें परिवर्तन भी संभव है। लेकिन अब चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कैसे ज्ञात की जाए, हम जो है बायोसावर्ट्स का जो है नियम पढ़ेंगे तो हम इसके बारे में जान जाएंगे। लेकिन आप ये समझ के देखिए कि धारा जो हमारी प्रवाहित हो रही है किसी चालक से, उसके चारों ओर हम एक गोलीय तल का को इमेजिन करते हैं और इस गोलीय तल के इस गोलीय तल के अनुदिश जो है हमको विद्युत चुंबकीय क्षेत्र की जो है दिशा वो दिखाई देती है। मतलब चुंबकीय क्षेत्र जो है इस प्रकार से बनता है कि वह हमारे धारा प्रवाहित चालक के चारों ओर एक गोला बना लेता है। ये बात हम लोगों ने समझ ली। अब आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं बायोसेवर्ट्स का नियम। अब ये बायोसेवर्ट्स का नियम क्या कहता है भाई, इससे पहले हम लोगों ने ओर्स्टेड का प्रमेय देखा और उस प्रमेय में हम लोगों ने जाना कि एक, एक धारा प्रवाहित मतलब एक चालक जिसमें धारा प्रवाहित हो रही हो उसके आसपास चुंबकीय क्षेत्र बनता है। लेकिन सिर्फ इतना जानना काफी नहीं था, कितना बनता है उसे कैसे नापा जाए, इस बारे में किन्होंने बात की, बायोसेवर्ट्स ने। अब इन्होंने क्या कहा कि मान लेते हैं कि ये एक चालक है जिसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है। आई धारा अगर प्रवाहित हो रही है तो हम क्या करेंगे कि इस चालक में जो है, क्योंकि ये अदिश राशि है तो इस अदिश राशि से एक सदिश फल जो है निकलना मुश्किल है, इसलिए हम लोगों ने क्या किया कि इस चालक में से एक छोटा सा टुकड़ा काट लिया जिसका नाम हम लोगों ने डीएल रख दिया। अब इस डीएल में जो है जब हम आई का गुणा करेंगे तो ये एक करंट एलिमेंट यानी कि यह एक धा-, आंशिक धारा बन गई है। अब इस छोटे से जो है हिस्से के कारण अगर हम किसी बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने का प्रयास करेंगे तब हमको जो है, यहाँ पर जो है कुछ गणितीय निष्कर्ष प्राप्त होंगे। अब वो क्या गणितीय निष्कर्ष होते हैं, देखिए यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता उत्पन्न होती है ये अनुक्रमानुपाती होती है I D L के, और यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है ये व्युत्क्रमानुपाती है इनके बीच की दूरी के वर्ग के।
और यहाँ पर जो है एक और चीज़ महत्वपूर्ण है और वो है क्योंकि ये एक सदिश राशि है, इसलिए जो है ये इस बात पर भी निर्भर करती है कि इनके बीच में कोण क्या है। मतलब यहाँ पर जो है हम एक कोण देखेंगे थीटा और ये इस बात पर भी निर्भर करती है। तो इन तीनों चीज़ों को मिलाकर हम लोगों ने क्या देखा, हम हम लोगों ने देखा कि डी बी ये अनुक्रमानुपाती है I D L sine theta के, I D L sine theta के और व्युत्क्रमानुपाती है आर के वर्ग के। अब यहाँ पर जो है हम लोगों को ये अनुक्रमानुपाती का मतलब ये चिन्ह हटाना है, यहाँ पर इक्वल टू साइन लगाना है। तो हम लोगों ने लिया डी बी बराबर mu zero mu zero by four pi और यहाँ पर हो जाएगा I D L sine theta divided by R का वर्ग। अच्छा, हम लोगों को जब ये पता करना है कि ये ये कोण किसके बीच में है, ये जो थीटा हम लोगों ने देखा है, देखिए ये आर, ये जो है हमारा पोजीशन वेक्टर है आर। तो अगर जो है हमको इस तरीके से समझ में आता है तो हम ये भी लिख सकते हैं कि ये डी बी है और यहाँ पर जो है हम mu zero by four pi लिखेंगे ही, लेकिन इसके बाद में हम I D L और यहाँ डी एल के साथ में आर का जो है वेक्टर लगा देंगे और बटे में आर का घन कर देंगे। यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, आपको समझना चाहिए कि जब भी हम जो है पोजीशन वेक्टर ये जो आर कैप लगाते हैं तो ये जो है असल में आर वेक्टर और बटे में आर के परिमाण के बराबर होता है। तो ये प्रॉपर्टी हम लोगों ने यहाँ यूज करी और इसके बाद में हम लोगों को यहाँ से इस स्टेटमेंट से वेक्टर फॉर्म पता चलता है और यहाँ से ये भी पता चलता है कि ये चुंबकीय क्षेत्र एक सदिश राशि है और ये जो है करंट एलिमेंट I D L और उसका जो है जो पोजीशन वेक्टर है आर, इनके जो है वेक्टर प्रोडक्ट के द्वारा निकाला जाता है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने बायो सेवर्ट्स का जो है नियम पढ़ा। आगे आने वाले वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे कि इसका जो है एप्लीकेशन क्या होता है, हम किस तरीके से इस प्रॉपर्टी को यूज़ करते हैं और आगे जो है आपसे जो प्रश्न पूछे जाएंगे बोर्ड परीक्षा में उसके लिए भी हम ये तैयारी करके बैठेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और आप ये भी ना भूलें कि हमारे एप्लीकेशन में आपको ज़्यादा सहूलियतें मिलने वाली हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।